Hello everyone, welcome to our channel physical education with me. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ क्लास 12th का, हम आज से सिलेबस स्टार्ट कर रहे हैं। यूनिट फर्स्ट का टॉपिक है, फर्स्ट ही टॉपिक है planning, जिसके अंदर हम आज MEANING, definition, objectives के बारे में discuss करेंगे। तो जो भी हमारे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपको हमारी नई नई वीडियो जल्दी से मिलती रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा MEANING of planning. Planning, सबसे पहले planning होती क्या है? प्लान मतलब किसी भी चीज़ को प्लान करना। हम जैसे कुछ, जैसे हम अपने बेसिक लाइफ से लगाते हैं कि जैसे हमें आज बाज़ार जाना है तो हमें सामान लेके आना है, तो हम पहले ही planning कर लेते हैं कि हमें क्या-क्या सामान ले लेके आना है। हम पहले ही उसकी लिस्ट बना लेते हैं, हमें ये सामान लेके आना है, कहाँ कहाँ से ये सामान मिलेगा। तो ऐसे ही हमारी sports में भी planning यूज़ होती है। तो planning can be understood as a process of making a sequence of a work for a future line of action. मतलब सीक्वेंस बना लेते हैं हम वर्क का कि कौन सा काम हमें कब करना है, कहाँ से करना है, कैसे करना है, फ्यूचर में आने वाले। फ्यूचर क्या है हमारा? फ्यूचर हमारा आज, जो आज से कल हो जाएगा। मतलब जो हम सेकंड अभी स्पेंड कर रहे हैं, नेक्स्ट सेकंड ही हमारा फ्यूचर में काउंट होता है। Then उसके बाद आता है planning is a rational process of thinking in advance about our aim and how we can achieve them. मतलब एडवांस में ही सोचना, एडवांस में ही सोचना कि मेरा एम क्या है, मुझे कैसे उसको अचीव करना है। अब जैसे कोई टीच, टीचर बनना चाहता है तो वो पहले से ही सोचे, सोचेगा कि मुझे इस सब्जेक्ट का टीचर बनना है तो मुझे बीपीएड करनी होगी, या फिर अगर मुझे किसी दूसरे सब्जेक्ट में जाना है, फिजिकल वाले हैं वो बीपीएड की तरफ जाएंगे और जो अदर सब्जेक्ट के हैं वो बीएड की तरफ जाएंगे अगर उनको टीचिंग लाइन में जाना है। फिर वो डिसाइड कर लेगा उनको स्कूल में जाना है या कॉलेज में जाना है। अगर वो कॉलेज में जाना चाहते हैं तो मास्टर्स में जाएंगे, और अगर उनको स्कूल में ही करनी है तो फिर अपना वो बीएड के बाद ही चलेंगे। तो ऐसा ही हमारे sports में है, sports में भी हम ऐसे ही planning करते हैं। ये तो हमारा planning का MEANING हो गया। अब आती है definition of planning. तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि planning क्या है, एक बेसिक स्टेप है जो हम फ्यूचर के लिए प्लान करते हैं। It is the basic process of setting up goal to be reached and course of action to be follow. कि planning हमारा जो भी गोल है, जो हमें एक गोल सेट किया है उसको कैसे अचीव करेंगे, उसके लिए जो भी सीक्वेंस आएगा, जो भी हम कोर्स ऑफ एक्शन फॉलो करेंगे, वही planning है। A plan is a predetermined course of action to be follow in future. जो हमें फ्यूचर में फॉलो करना है उसको हम पहले से ही प्री डिटरमाइंड कर लेते हैं। उसके बाद है according to Carol L Hudson, ये क्या कहते हैं, to plan is To plan is to produce a sequence of sequence for future, मतलब sequence for future action to bring about specific result at a specific cost in a specific period. मतलब planning जो हम करते हैं वो किसी स्पेसिफिक रिजल्ट के लिए कुछ स्पेसिफिक रिजल्ट चाहते हैं, उसके अंदर कुछ हमारी कॉस्ट, मतलब कॉस्ट यहाँ पे मनी से नहीं है, कॉस्ट हमारा जो टाइम का कॉस्ट है, जो हमारा इक्विपमेंट्स उसमें यूज़ होएंगे या फिर जो हमारे पीपल्स ह्यूमन रिसोर्सेज इंक्लूड होंगे, मतलब ऑल ओवर जो हमारा किसी एक पर्टिकुलर गोल पे यूज़ होता है और कोई भी स्पेसिफिक पीरियड और टाइम तक हमें वो चीज़ अचीव करनी होती है। According to Kenneth H Killen, according to Kenneth H Killen क्या बोलते हैं कि planning is a process deciding in advance, मतलब एडवांस में डिसाइड कर लेते हैं क्या what is to be done, हमें क्या करना है, what is to be done, when is to when is to be done, हमें कब करना है और कौन उसे करेगा और कैसे करेगा और कहाँ पर करेगा, ये सब जो हमारी what, when, who, how and where, ये सब हमारा planning के अंदर आता है। हम ये सब डिसाइड कर लेते हैं पहले से ही। तो I hope आपको planning का तो प्रॉपरली MEANING समझ आ, आ गया होगा कि जो भी हम एडवांस में planning करते हैं, जो भी हम फ्यूचर के लिए जो भी हम स्पेसिफिक चीज़ें डिसाइड करते हैं, कोई सीक्वेंस डिसाइड करते हैं, वो क्या होता है, हमारा planning होता है। उसके बाद हमारे लिए planning इम्पोर्टेंट क्यों है इम्पोर्टेंट। अब जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही आपको एग्जाम्पल दिया था कि अगर हमें बाज़ार से कुछ सामान लेके आना है, हम पहले ही लिस्ट बना लेते हैं। अब वो इम्पोर्टेंट क्यों बना, आ, क्यों हुई वो लिस्ट बनानी इम्पोर्टेंट? क्योंकि हो सकता है हम कोई सामान स्किप कर जाएं, हम भूल जाएं, हो सकता है हमने जब तक हम उस दुकान से या शॉप से हम आगे निकल जाएं वो पीछे रह जाए और हमें सामान लेना था तो हमें वापस आना पड़ेगा, वहाँ पे हमारा खर्चा बढ़ जाएगा। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए planning इम्पोर्टेंट है, मतलब वो जो हमने सामान लेके आना है वो बाज़ार से, वो इम्पोर्टेंट है। तो sports के अंदर planning क्यों इम्पोर्टेंट है? Sports के अंदर planning, planning is a extremely important in physical education and sports. Various type of planning required in physical education, मतलब sports के अंदर इम्पोर्टेंट है, क्यों है देखते हैं। जैसे short and long term planning है, शॉर्ट और लॉन्ग टर्म planning इम्पोर्टेंट में कैसे हम इसको इंक्लूड करते हैं। जैसे शॉर्ट टर्म हमारी planning है, अब हमें कोई भी कंपटीशन में जाना है, ठीक है, कंपटीशन में जाना है हमें और हमारे पास टाइम कम है, हमें उससे पहले उसकी planning करनी पड़ेगी कि हम कैसे कैसे अपनी ट्रेनिंग है उसको हम यूज़ करेंगे, कैसे कैसे हम कंपटीशन के लिए कम समय में प्रिपेयर करेंगे। जैसे कोई भी इंटेंसिव वाला वर्क है हमें, जैसे हमें हंड्रेड मीटर की तैयारी करनी है और हमारे पास थ्री टू फोर मंथ है, तो हम उसके अकॉर्डिंग कि उस कंपटीशन तक थ्री मंथ्स में अपने आप को कैसे प्रिपेयर करें, ये उसके लिए planning जो करते हैं वो इसलिए इम्पोर्टेंट है planning वहाँ पे। फिर long term goal, long term के लिए हम लॉन्ग इन्वेस्टमेंट करते हैं। जैसे हमें इस बार हमें ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी में मेडल नहीं मिला, एज्यूम कर लेते हैं, जिनका आ गया ठीक है कंग्रेचुलेशन, एज्यूम करना है जिनका नहीं आया तो उनके पास अब वन ईयर है नेक्स्ट यूनिवर्सिटी के लिए, तो अब वो उस पूरे ईयर के लिए प्रिपेयर करेंगे। सबसे पहले जैसे उनको कोई स्किल नहीं आती है जिसके अंदर उनको परफेक्ट होना है, ठीक है, तो पहले वो अपने उस स्किल पे बेस बना सकते हैं टू या थ्री मंथ्स में। देन उसके बाद हम अदर जहाँ पे हमारी कमियाँ होंगी जो भी होगा हम उनको रिड्यूस कर सकते हैं। देन हम नेक्स्ट ईयर के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं। उसके बाद आता है training session plan. Training sports training में सबसे इम्पोर्टेंट होते हैं जो हमारे मैक्रो मेजो ट्रेनिंग सेशन हो गया, माइक्रो हो गया, मैक्रो हो गया और एनुअल जो हमारे प्लान्स होते हैं। जैसे इसके अंदर आता है हमारा वीकली प्लान, जो भी हम वीकली करते हैं मंडे टू सैटरडे हमने जो प्लान करना होता है। जैसे हमें मंडे को क्या अब ट्रेनिंग प्लान्स बना देते हैं, जैसे जिम में चल जाओ, जिम में एक्सरसाइज हम डिसाइड कर लेते हैं मंडे को हमें बैक की करनी है, देन लेग्स की करनी है, देन आर्म्स की करनी है, बाइसेप्स की करनी है। ऐसे हम उसको प्लान बनाते हैं Monday to Saturday, then Sunday को रेस्ट ही हो गया हमारा वीकली प्लान। फिर आता है माइक्रो जो हम मंथली बनाते हैं। देन उसके बाद आता है एनुअली जो वही लॉन्ग प्रोसेस का आ गया। उसके बाद planning event such as athletic meet, जो भी जैसे हमें कोई भी एथलेटिक मीट करनी है, ऑर्गेनाइज करनी है, उसके अंदर हम नॉकआउट टूर्नामेंट कराते हैं, लीग टूर्नामेंट टूर्नामेंट होते हैं, जो ये प्रो कबड्डी लीग होगी, ये सब लीग टूर्नामेंट होते हैं। जैसे कोई भी हमें अगर ऐसा कुछ ऑर्गेनाइज कराना है तो उसके लिए भी किसी इवेंट की प्रॉपर planning होनी चाहिए। जैसे किसी भी अगर हम कोई एथलेटिक मीट ऑर्गेनाइज करा रहे हैं, एज्यूम कर लो एथलेटिक मीट ऑर्गेनाइज करा रहे हैं, तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें देखना है कि हम उसके अंदर इवेंट कौन-कौन से इंक्लूड करें। उससे पहले हमें देखना, इवेंट यूज़ करने की बात आ गई तो उससे पहले हमें देखना है हमें वो विद इन स्कूल करानी है, विद इन हाउस करानी है, या फिर विद इन कॉलेजेस करानी है, विद इन विद इन यूनिवर्सिटीज़ करानी है, कि हमारे जो इवेंट हम ऑर्गेनाइज करा रहे हैं उसका लेवल क्या है। अगर हम विद इन स्कूल करा रहे हैं, हम इंट्राम्यूरल इंट्राम्यूरल करा रहे हैं, तो उसमें क्या आएगा, हमें देखना है कि हमारे जो स्कूल के बच्चे हैं उनको हाउसेज में डिवाइड करना है। देन उसके बाद हमें इवेंट को भी देखना है कि प्रॉपर हमें टू, टू डेज़ की रखनी है, वन डे की रखनी है या थ्री डे की एथलेटिक मीट रखनी है। ये सब planning करनी होती है स्पोर्ट्स में, तो उसके लिए हमें planning की ज़रूरत, ज़रूरत होती है। अगर हम खो खो का टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करा रहे हैं, खो खो का टूर्नामेंट और हम विद इन हाउसेज करा रहे हैं, तो हमें उसके अंदर देखना है हम नॉकआउट रखेंगे, लीग रखेंगे या नॉकआउट कम लीग रखेंगे, लीग कम नॉक नॉकआउट रखेंगे, कि किस टाइप का हम टूर्नामेंट रखेंगे। और अगर हमने वो डिसाइड कर लिया, देन उसके बाद हम अपनी कि ऑफिशियल कौन होंगे, उनकी ड्यूटी कहाँ पे होगी, इन सब चीज़ों के लिए हमें planning की ज़रूरत होती है physical education और स्पोर्ट्स में। Effective planning can help to achieve good performance in sports. तो मतलब अगर गुड परफॉर्मेंस जो हमारी होती है स्पोर्ट्स में और अगर हमें चाहिए तो उसके लिए planning बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। तो आज की हमारी मोटिवेशन क्वेट है, great mind discuss ideas, average mind discuss events and small mind discuss peoples. तो मतलब हमें अब अपने आप डिसाइड करना है कि हमें ग्रेट माइंड बनना है, एवरेज बनना है या स्मॉल। तो वो तो एब्सोल्युटली सभी ग्रेट माइंड बनेंगे क्योंकि उससे हमारे हम आइडियाज़ ही डिस्कस करेंगे। तो अपने आप को वाइड बनाओ, अपने आइडियाज़ शेयर करो, तो उससे क्या होगा, एक हमारी जो सोसाइटी है वो ग्रेट बनेगी, अच्छी बनेगी, हर कोई अपने एम को अचीव कर पाएगा। बिकॉज़ अगर यहाँ पे अभी मैं एक माइंड हूँ, अगर मैं किसी और से अपने राय लेती हूँ या देती हूँ तो हम दो माइंड हो जाएँगे, अगर एक और पर्सन इंक्लूड हो गया तो थ्री माइंड्स हो जाएँगे। तो मतलब अपनी चीज़ों को शेयर करें और पीपल्स की बातों को छोड़ के अपने एम पर फोकस। देन उसके बाद आता है nature of planning. अब planning कैसी होती है, देखो नेचर में आता है, जैसे इसके अंदर बताया है planning इज पर्पसफुल, मतलब planning का एक पर्पस होना चाहिए, गोल ओरिएंटेड। स्टार्टिंग में ही बताया था हम planning क्यों करते हैं, किसी एक स्पेसिफिक गोल को अचीव करने के लिए। तो planning कैसी हुई हमारी, गोल ओरिएंटेड हुई। उसके बाद हम planning क्या है हमारा, अगर हम कोई भी प्रोग्राम डिसाइड कर रहे हैं, कोई भी फंक्शन मतलब स्पोर्ट्स मीट डिसाइड कर रहे हैं, तो सबसे पहला ही फंक्शन हमारा क्या होगा, planning होएगा। मतलब planning क्या है हमारा प्राइमरी फंक्शन है, वो स्पोर्ट्स की फील्ड में हो या other field, planning is very important for every field. Then उसके बाद planning is a continuous process. Yes, planning क्या है, कंटिन्यू कंटिन्यूअस प्रोसेस है। जैसे हमने अभी कुछ planning की है।
देन उसके बाद अगर कोई भी हमने जो प्लान किया, अगर उसके अंदर थोड़ी भी ऑब्स्टेकल आ जाती है, थोड़ी भी हमें लगता है कि हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत है या किसी चीज़ की कमी है, तो हम उसके लिए दोबारा से planning करते हैं। जैसे एज्यूम करते हैं कि हमारी एथलेटिक मीट के गेस्ट नहीं आए, ठीक है, क्लोजिंग सेरेमनी पे हमारी एथलेटिक मीट अच्छे से ऑर्गेनाइज होगी और एंड लास्ट में क्या हुआ, क्लोजिंग सेरेमनी के एक दिन पहले गेस्ट ने बोल दिया कि आई एम नॉट पॉसिबल, कि मैं नहीं आ पाऊँगा, तो हमें उसके लिए तुरंत मीटिंग की हमने। फिर हमने तुरंत मीटिंग करने के बाद हमने क्या किया, वहाँ पे डिसाइड की, हर किसी ने अपने व्यू दिए कि अब हम किसे बुला सकते हैं। तो मतलब कंटिन्यू प्रोसेस है, अगर कहीं पे ऑब्स्टेकल आई फिर से planning वहाँ से स्टार्ट। देन उसके बाद आता है फॉरवर्ड प्रोसेस। यस, planning क्या है, एक फॉरवर्ड प्रोसेस है, मतलब no plan can be prepare without knowledge of future. हम क्या है, हमारा डिसाइड है, हमने क्या करनी है, एथलेटिक मीट करानी है, वो डिसाइड है, तो मतलब फॉरवर्ड प्रोसेस है वो कि हम आगे की सोचते हैं। देन उसके बाद इन्वॉल्व्स चॉइस। planning क्या है, एक डिसीजन मेकिंग है, मतलब चॉइस इन्वॉल्व होती है planning के अंदर कि हमने जो भी चीज़ चूज करनी है उसको हम planning के थ्रू अपना डिसीजन लेते हैं। तो मुझे लगता है नेचर में आपको planning का कंसेप्ट बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया। देन अब आते हैं, हमारी बात करते हैं ऑब्जेक्टिव्स की, जो हमारे सिलेबस का पार्ट है। तो objective of planning क्या होता है? Prepare to prepare specific direction. Yes, मैं अब तक बस जो चीज़ें मैंने अब तक बोल लिया उनको उठा लो। जैसे मैंने क्या बोला था, स्पेसिफिक गोल मतलब स्पेसिफिक डायरेक्शन, उसके बाद फोरकास्टिंग मतलब फ्यूचर के बारे में सोचना। बस इनको अब उसी चीज़ को planning के MEANING को समझ के देन उसके बाद कहाँ कहाँ क्या क्या objective है planning के, वो जैसे planning क्या करती है, स्पेसिफिक डायरेक्शन प्रोवाइड कराती है हमें कि हमें क्या क्या काम करना है। फोरकास्टिंग फ्यूचर, फ्यूचर डिसाइड होता है, फोरकास्टिंग कर देते कि हाँ हम ऐसे ऐसे करेंगे तो हमारा ये चीज़, ये गोल हमारा अचीव होगा। गाइड गाइड डिसीजन मेकिंग मतलब हमारे डिसीजन में भी काम आती है। कोई भी हम डिसीजन लेते हैं तो उसके लिए हम planning करें। जैसे हमने, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी आपको बताया था कि हमें एथलेटिक मीट ऑर्गेनाइज करानी है, ठीक है, तो planning करेंगे। planning जब हमने धीरे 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 planning की, कमेटियां बना दी, ऑफिशियल्स ले आए, हमने पार्टिसिपेशन को इनविटेशन दे दिया, तो हमारा क्या हुआ, डिसीजन मेकिंग ही हुआ ना कि हमने डिसीजन ले लिया एथलेटिक मीट ऑर्गेनाइज होगी। उसके बाद avoid unnecessary pressure of last minute हैसलिस, हैसलिस मतलब आर्ग्यूइंग, मतलब जब कई बार हम कोई भी काम करते हैं, ठीक है, स्पोर्ट्स में नहीं, हम वैसे भी अगर कोई डेली लाइफ में कोई काम करते हैं, क्या होता है कि अगर कोई काम कर रहा है तो लास्ट में बहस हो जाती है कि नहीं ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे करना है, ऐसे नहीं ऐसे करना है। तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए क्या बनाते हैं, planning इन सब चीज़ों को अवॉइड करती है। उसके बाद इंक्रीज करती है एफिशिएंसी ऑफ एवरी एक्टिविटी, मतलब जो हमारी एक्टिविटी है वो क्लियर और एक स्मूथली वे से चलती है। Keep good control over all activity, yes पूरी एक्टिविटी पे कंट्रोल होता है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम सामान लेने जाते हैं तो हमारा पहले से ही डिसाइड होता है हमें क्या-क्या सामान लेना है। अब जैसे हमने एथलेटिक मीट का सामान लिख लिया, हमें ये ये इक्विपमेंट्स लेने हैं और ये इस, अ, मतलब, अ, इस, इस शॉप से मिलेंगे। तो पहले जो पहले शॉप आएगी ऑन दी वे, हम वहाँ से वो सामान उठा लेंगे, सेकंड नंबर पे जाएगी वहाँ से सामान उठा लेंगे। मतलब हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं उन पे कंट्रोल लगती है। जो हमारे फील्ड में ऑफिशियल्स काम कर रहे हैं, रिकॉर्ड शीट भर रहे हैं, साथ के साथ अपना रिकॉर्ड बना रहे हैं, वो सब क्या है, एक्टिविटीज़ चल रही है, उन पे क्या है, पहले से ही वो प्री प्लान है और वो एक्टिविटी चल रही है। मतलब हमारी ऑल ओवर एक्टिविटीज़ पे अच्छा कंट्रोल रहता है। उसके बाद facilitate proper coordination between committees, जो हम कमेटीज़ बनाते हैं, हम नेक्स्ट लेक्चर, अ, मतलब नेक्स्ट लेक्चर में हम बताएंगे कमेटीज़ कौन सी कौन सी होती है एथलेटिक मीट में। तो जो भी हम कमेटीज़ बनाते हैं उनके बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन बना होता है, बिकॉज क्योंकि जो कमेटीज़ होती हैं उनका वर्क ऑलरेडी पहले ही डिसाइड हो चुका होता है। देन उसके बाद facilitate safety and improvement in performance, जो हमारी परफॉर्मेंस है उसके अंदर भी इम्प्रूवमेंट होती है, मतलब इम्प्रूवमेंट लाना planning का ये objective है कि जो हमारी परफॉर्मेंस है उसके अंदर सेफ्टी एंड इम्प्रूवमेंट दोनों लाना। देन आता है increase innovation and creativity. Planning के साथ क्या होती है, मतलब नए नए आइडियाज़ आते हैं, नई नई क्रिएटिविटीज़ आती हैं। जैसे हमारी जो कमेटी बैठी है वो planning कर रही है कि हमें चीफ गेस्ट का वेलकम कैसे करना है, चीफ गेस्ट का वेलकम कैसे करना है, या फिर हमें मेडल सेरेमनी कैसे ऑर्गेनाइज करानी है, या फिर हमें क्लोजिंग सेरेमनी कैसे ऑर्गेनाइज करनी है। तो हर कोई planning करेंगे अगर प्रॉपर पहले तो नए नए आइडिया निकल के आएंगे कि हम ऐसे कर सकते हैं, या फिर हम जो भी अलग-अलग माइंड से अलग-अलग आइडियाज़ निकलते हैं। देन उसके बाद redu-, uh, reduce the chances of mistake, yes it, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब जो planning का मेन objective होता है वो क्या है कि मिस्टेक्स को कम करना। तो आई होप आपको planning के objective अच्छे से समझ आ, आ गए होंगे। planning क्या है, हम जो भी फ्यूचर के लिए प्लान करते हैं अपने गोल को अचीव करने के लिए, और उससे क्या होता है हमारी जो मिस्टेक्स हैं वो कम होती है, कन्फ्लिक्ट्स कम होते हैं, हमें एक डायरेक्शन मिल जाता है, हम डिसीजन ले सकते हैं और जो भी हमारी आर्ग्यूमेंट्स हो, हो सकते हैं बीच में उन सबको अवॉइड कर सकते हैं। यस, तो थैंक यू सो मच। अगर आपको हम, अ, मेरा लेक्चर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करना ताकि सबके पास ये कंटेंट पहुंच सके। Thank you so much. Learn together and start from now.